कि फाइनली इन कोशी कला एंड रेन स्टार्टेड एड हेलो एड़िवान हम है कोशी कला में और हम जा रहे हैं रादा राइनी के मंदिर में और अब इंग स्टेशन पर ही है और यह आज का हमारा फॉर्स्ट व्लॉग है और जो इंट्रोवर्ट होते हैं उनके लिए फॉर्स व्लॉग बनाना बट फिर भी आज हम फॉर्स टाइम बरसाना जा रहा है तो मैं चाहते हूं कि मैं कुछ प्रीशेस मूमेंट कैप्चर करूं इंट्रोवर्ट है एक्स्टोवर्ट है देखी जाएगी क्या पता व्लॉग देली में रहते हूए और इतना पास में बिल्दा और बरसाना होते हूए अभी तक नहीं है और जब कि मैं दो हजार एकिस से भक्ती में हूँ और आज दो हजार चौबिस में फर्स टाइम जा रही हूँ यह तो बस श्री जी की किर्पा है नहीं तो श्री जी की किर्पा का है अब हम रिक्षा लेंगे यहां से मंदिर के लिए डारेक्ट शायद से तीस चालिस रू को लेगा ओ मैं गॉड कैम उसके ओपर ही पानी आ गया मंदिर बस में जाना पड़ेगा हूँ तो रिक्षा वाला भी जाता है आंके की सालिस होगे इतनी बार चुल गया मंदिर फाइनली हम बरसाना पहुच गए है और अभी हम राधर आने के मंदिर जा रहे हैं लोगों ने बता है यह गली सी है वहां से जाना है वहां पर डारेक्ट मंदिर दिख जाएगा तो हम वहां जा रहे हैं कामेरा बड़ा परिशान कर रहा है अभी परिशार है और यहां पर निशुलक के साथ वित्रन हो रहा है अनय लोग वी बुला रहा है और यहां पर लोग मुझे देख भी लिए अब देखते हैं उनके साथ है तो ऐसा केले नहीं जा सकते हैं हम जारे श्रीजी के महल में और रास्ते में समाहन के दुकाने और फिशाद देने वाले यह हम मंदर के अर जाते हैं और लगवार देखते हैं और यहां जाएंगे और अभी चड़ाई बाकी है और हम शेयर के लोगों की साथ फूल गई यह श्रीजी के महल के उचाते हुए में मुम्मी पूरी कोशिश करती हुए जी जान लगा के अर अब हम जारहे और अच्छे सब दर्शन करके फिर बात करेंगे तब तक के लिए नो डिस्टरबेंस, नो व्लॉगिंग यह मैं एंटरी है तेवे, चले रादा रानी कीचे, अब दीवेगी रादे चापे रानी कीचे हालत इतने बुरी हुए है, इसको थोला टीक करते है, एंदेन मैं एक्स फ्रादिन करेंगी, बहुत हालत खराब हुए है, सारे पहाँ जला सब दब गया था यह माई श्रीजी का गेट, यह माई दुवान, और यह उनकी करपा यह हमारी लाज्ट ली जी महराच, यहां से हम एंटर हुए थे, यह ब्यूटिफुल व्यूँ, आज तो मौसम विश्ट जी के पास बहुत अच्छा है अच्छा के बेक साइड का एरिया है और यह भी बहुत सुन्दर है और यह हां से बहार का व्यूँ कि कुछ हास बहुत सुन्याओ का व्युक्त के बाद है और यह भी बहुत टुचर है और यह भी बहुत सुन्दर है